आर्थिक प्रवृत्ति के प्रकारों के बारे में चर्चा कर चुके हैं। अब देखेंगे आर्थिक प्रवृत्तियों का वर्गीकरण। वो तीन भागों में बांटा गया है, व्यापार, वाणिज्य और उद्योग। जिस, जिसमें सबसे पहले व्यापार व्यापार की परिभाषा देख लेते हैं कि लाभ के उद्देश्य से दो व्यक्तियों के मध्य वस्तु या सेवा के बदले में वस्तु या सेवा का अथवा धन का विनिमय अर्थात व्यापार। जैसे कि आप कोई दुकानदार के पास से पुस्तक खरीदते हो तो उस पुस्तक खरीदने के बदले में आप उसे क्या देते हो? उस वस्तु का मूल्य चुकाते हो और आपने क्या खरीदी? किताब खरीदी। तो यहाँ पर वस्तु के बदले में किसका विनिमय हुआ? धन का विनिमय हुआ। यहाँ पर शर्त है कि दो व्यक्तियों के मध्य क्या होना चाहिए? लेन देन होना चाहिए। अब देखेंगे अपने व्यापार के लक्षण के बारे में, जिसमें पहला लक्षण है कि व्यापार कैसी है, आर्थिक प्रवृत्ति है धन से जुड़ी हुई प्रवृत्ति है। दूसरा, व्यापार में दो पक्षकार होते हैं, एक खरीदने वाला, दूसरा बेचने वाला, अर्थात क्रेता और विक्रेता। तीसरा, व्यापार के लिए विनिमय अनिवार्य है, लेन देन अनिवार्य है कि आपने पुस्तक खरीदी तो आपने पुस्तक खरीदी, उसके बदले में आपने क्या किया, उसका मूल्य चुकाया। तो यहाँ पर वस्तु के बदले में धन का विनिमय हुआ है। आगे चौथा पॉइंट, व्यापार में वस्तु या सेवा की मालिकी का क्या होता है, परिवर्तन होता है। आपने उस वस्तु की कीमत चुका दी तो वस्तु किसकी हो गई, अब आपकी हो गई, ठीक है। पांचवा, वस्तु के बदले में धन और वस्तु से क्या होता है, भुगतान किया जा, जाता है कि आपने किताब खरीदी है तो आपको क्या मिली है, वस्तु मिली मिली है, उसके बदले में आपने क्या किया है, उसका धन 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 के स्वरूप में उसका मूल्य चुकाया है। छठा है, व्यापार सतत चलने वाली प्रवृत्ति है कि व्यापार तो हम करते ही रहते हैं, एक वस्तु से दूसरी वस्तु हम खरीदते रहते हैं, उसका मूल्य चुकाते रहते हैं। सातवां, वस्तु या सेवा का मूल्य धन में कैसा होता है, निश्चित होता है कि भैया आपने कोई वस्तु खरीदी तो उसका क्या होगा, एक मूल्य निश्चित होगा कि जो किताब है वो कितने रुपए की है, पचास रुपए की अथवा सौ रुपए की है। लास्ट पॉइंट देखेंगे कि व्यापार कानूनन होने वाली प्रवृत्ति है। व्यापार के लिए कुछ नीति नियम बनाए गए हैं, सरकार के, सरकार से, सरकार ने बनाए हैं, तो उन नीति नियमों को हमें क्या करना पड़ता है, पालन करना पड़ता है। अब यहाँ पर व्यापार कितने प्रकार के हैं, दो प्रकार के, एक आंतरिक व्यापार, दूसरा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। पहला देख लेंगे आंतरिक व्यापार। आंतरिक व्यापार अर्थात देश की सीमा के अंदर होने वाले व्यापार को हम क्या कहते हैं, आंतरिक व्यापार कहते हैं, अथवा अलग-अलग राज्यों के बीच होने वाले व्यापार को हम आंतरिक व्यापार कहते हैं। जैसे कि हमने कश्मीर से क्या खरीदा, सेब खरीदा, और कश्मीर के व्यापारी ने गुजरात से क्या खरीदी, भाई केरी खरीदी। तो ये क्या है, एक प्रकार का आंतरिक व्यापार है। वो भी वितरण की दृष्टि से आंतरिक व्यापार को दो भागों में बांटा गया है, एक थोकबंद व्यापार, दूसरा फुटकर व्यापार। थोकबंद व्यापार अर्थात होलसेल, बड़े पैमाने पर उत्पादक के पास से माल सामान खरीदना। और फुटकर व्यापार अर्थात के अपने इच्छा, अपनी आवश्यकता के अनुसार थोकबंद व्यापारी के पास से माल खरीदना, उसे हम फुटकर व्यापार कहते हैं। इसके लिए, इसीलिए थोकबंद व्यापारी माल के उत्पादक और फुटकर व्यापारी के मध्य क्या है, कड़ी अथवा सांकड़ के समान माना गया है। अब हम देखेंगे दूसरा इसका प्रकार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, अर्थात देश की सीमा के बाहर होने वाला अथवा दो देशों के बीच होने वाला व्यापार कैसा कहलाता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है। जैसे कि हमने जापान से कोई मशीनरी खरीदी हो अथवा अमेरिका से हमने कोई हथियार खरीदे हों, तो ये क्या है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है। अब देखेंगे वाणिज्य। वाणिज्य दूसरा प्रकार कि वाणिज्य अर्थात व्यापार और व्यापार की सहायक सेवाएँ, जो व्यापार को क्या बनाती हैं, सरल बनाती हैं। तो ये कौन ये कौन सी सहायक सेवाएँ हैं, जैसे कि बैंकिंग, बीमा, वाहन व्यवहार, संदेश व्यवहार संदेश व्यवहार और गोदाम, आड़तिया की सेवा। यह क्या है कि व्यापार की सहायक सेवाएँ जो व्यापार को क्या बनाती हैं, सरल बनाती हैं। इसलिए आज वर्तमान समय में व्यापार के कारण विश्व क्या बन गया है, एक बाजार बन गया है। अब हम देखेंगे उसके कुछ लक्षण। वाणिज्य शब्द से व्यापार का समावेश होता है कि वाणिज्य में किसका, व्यापार का समावेश होता है, लेन देन का समावेश होता है। दूसरा, वाणिज्य आर्थिक प्रवृत्ति है, ये भी आर्थिक प्रवृत्ति क्योंकि धन के साथ जुड़ी हुई है। तीसरा, व्यापार के लिए सहायक और ऐसी सहायक सेवाओं का समावेश होता है जैसे कि बैंकिंग है, बीमा है, वाहन व्यवहार इत्यादि। चौथा, वस्तु की समय और धन उपयोगिता में क्या होती है, वृद्धि होती है कि समय पर हमें क्या मिलती है, वस्तु प्राप्त आसानी से हो जाती है। किसके माध्यम से, वाहन व्यवहार के माध्यम से। कोई विषय के बारे में हमें जानकारी प्राप्त करनी हो तो हम क्या कर सकते हैं भाई, ईमेल के द्वारा, कंप्यूटर के द्वारा, मोबाइल के द्वारा, क्या इंटरनेट की सहायता से हम क्या कर सकते हैं, आसानी से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। पांचवा है, सहायक सेवाओं में निर्भरता होती रहती है कि भाई आपको सहायक सेवाओं के कारण क्या होता है, व्यापार धंधा योग्य ढंग से चलता रहता है। छठा, व्यापार की सहायक सेवाएँ उचित मूल्य पर प्राप्त होती रहें तो ग्राहक को उचित मूल्य पर वस्तुएँ उपलब्ध कराई जा सकती हैं कि अगर व्यापार ठीक ढंग से किया जाए तो ग्राहकों को वस्तुएँ अच्छी सही समय पर प्राप्त हो सकती हैं। अब अपने बेट, अब अपने देखेंगे आगे।